खबर ग्वालियर से है, जहां के निम्बाजी खो इलाके में जोशी परिवार रहता है। भिंड से रहने वाले दो सगे भाइयों से इस परिवार की दो बेटियों की सगाई हुई। 2020 में दोनों बहनों की डोली एक ही मंडप से उठी, लेकिन कुछ दिन बाद ससुराल वालों ने दहेज में 2-2 लाख रुपए और बाइक की डिमांड कर दी। मांग पूरी नहीं होने पर उनकी पिटाई तक की जाने लगी। बाद में दोनों को घर से निकाल दिया गया। दोनों ही बहनों ने ग्वालियर के महिला थाने में शिकायत दर्ज करवाई है, जहां पुलिस ने पति के समेत ससुराल वालों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है, लेकिन आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर सकी। उन्होंने पुलिस को बताया कि भावना की शादी 25 फरवरी को गुलशन जोशी से हुई थी और इसी दिन एक ही मंडप में छोटी बहन तरुणा की शादी उसके सगे देवर छोटू जोशी के साथ हुई। 3-4 दिन तो उन्हें अच्छी तरह से रखा गया, लेकिन उसके बाद मायके से दहेज न लाने के लिए ताने दिए जाने लगे। उनके साथ मारपीट की जाने लगी। ससुराल वालों ने उन्हें घर से निकाल दिया, जहां मायके पहुंचकर उन्होंने परिजनों को पूरी बात बताई। वहीं परिजनों से 2-2 लाख रुपए और एक एक बाइक लेने की मांग की गई। भावना ने बताया कि उसका पति नपुंसक है, वो दूसरों से संबंध बनाने के लिए कहता है। वहीं जब उसने विरोध किया तो उसने उसके साथ मारपीट भी की। दोनों ही बेटियों का घर टूटते देखकर परिजनों ने पहले तो सामाजिक स्तर पर प्रयास किया, लेकिन जब बात नहीं बनी तो महिला थाने में शिकायत दर्ज कराई है, जहां पुलिस ने उनकी काउंसलिंग करवाई, पर इस पर भी बात नहीं बनी। जहां उनकी शिकायत पर ससुराल वालों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। महिला थाना प्रभारी शैलजा गुप्ता का कहना है कि पीड़िता सगी बहनों की शिकायत पर केस दर्ज कर आरोपियों की तलाश की जा रही है।